हेलो एवरीवन, आज मैं आपको सांस फूलने का बहुत ही अच्छा घरेलू उपाय बताऊंगी। आपकी सांस फूलनी पहले ही दिन से बंद हो जाएगी। जैसे आप चलते हैं आपकी बहुत ज़्यादा सांस फूल जाती है और आपको इन्हेलर तक लेना पड़ता है, तो आपका इन्हेलर भी बंद हो जाएगा लेना और आपकी पहले ही दिन से आपकी सांस फूलने की जो समस्या है वो बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। बस आपको ये छोटा सा उपाय करना है, छोटा सा ये घरेलू नुस्खा बना करके लेना है और देखिएगा आपकी सांस फूलने की जो समस्या है बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। बहुत ही अच्छा आजमाया हुआ ये घरेलू उपाय है फ्रेंड्स। मैं आपको जो सारे उपाय बताती हूँ सारे बहुत ही अच्छे बताती हूँ। पहले उसने खुद पर आजमाती हूँ और तभी आपके सामने शेयर करती हूँ। तो जो ये मैं आपको घरेलू उपाय बताती हूँ ये अपनी दादी नानी के बताए हुए घरेलू नुस्खे बताती हूँ और इनसे आपको बहुत ही फ़ायदा लगता है। तो आप मेरी वीडियो पर अगर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि मैं इस तरह के घरेलू नुस्खे अपने चैनल पर रोज़ लेकर के आती हूँ। तो फ्रेंड्स, आपको लेना है छोटा सा अदरक का एक टुकड़ा और उसके आपको छोटे छोटे पीस कर लेने हैं। अदरक जो होता है हमारी सांस फूलने की जो समस्या है उसे जड़ से ख़त्म कर देता है। तो अदरक के टुकड़ों को आपको ऐसे मामदस्ते में डाल करके इन्हें बारीक बारीक कूट लेना है। तो ऐसे बारीक करके आप अदरक को डालेंगे तो अदरक का जो रस है वो सारा हमारे नुस्खे के अंदर आ जाएगा। और हमारे अगर गले में भी इन्फेक्शन वगैरह है, छाती में कफ जमा हुआ है, आपकी ये सारी समस्या बिल्कुल दूर होगी। सांस फूलने के साथ साथ आपका छाती में जमा हुआ कफ भी बाहर निकल जाएगा। और आपको थोड़ा सा गुड़ लेना है फ्रेंड्स, तो आपको ये इतनी सी गुड़ की डली लेनी है, ज़्यादा गुड़ की ज़रूरत नहीं है हमें, इतना सा आपको गुड़ ले लेना है। इस नुस्खे में आपको चीनी वगैरह नहीं डालनी है, इसमें गुड़ या शक्कर का ही इस्तेमाल आपको करना है। एक गिलास आपको पानी लेना है फ्रेंड्स और इस पानी को इस भगोने के अंदर डाल देना है। और देखिएगा ये जो नुस्खा बनेगा आपकी सांस फूलने की समस्या को काफ़ी हद तक बिल्कुल ठीक कर देगा। गैस को ऑन कर लिया है मैंने और इस पर इस पानी को गर्म होने के लिए रख दिया है। जैसे ही ये पानी गर्म हो जाएगा तो हम इसमें ये चीज़ें डालनी शुरू कर देंगे और देखिएगा जो ये नुस्खा बनेगा बहुत ही ज़्यादा बेस्ट बनेगा। आपकी गले की खराश को दूर करेगा, गले में इन्फेक्शन को दूर करेगा और अगर आपकी छाती में कफ जमा हुआ है उसे भी दूर करेगा। तो ये जो हमने डाल दिया है इसमें अदरक कुटा हुआ, और अब हम इसमें बाकी की जो चीज़ें डालेंगे तो उन्हें बड़े ध्यान से देखिएगा कितनी मात्रा में हम इसमें जो चीज़ें डाले डालते हैं इतनी ही मात्रा में आपको डालनी है।
तो अदरक हमने इसमें डाल दिया है और अब देखिएगा फ्रेंड्स, हमने ये थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर लिया है। इसमें आप चार या पाँच काली मिर्च का ही पाउडर डालें बना करके। चार या पाँच से फालतू आपको काली मिर्च नहीं लेनी है। अगर ज़्यादा काली मिर्च लोगे तो आपकी छाती में जलन हो जाएगी और थोड़ा सा ही आपको हल्दी पाउडर लेना है, जितना आप वीडियो में देख रहे हैं। और इतना सा ही हमें इसमें हल्दी पाउडर डालना है और इसे हमें अच्छे से पकने देना है। तो देखिएगा इसे हमने मीडियम फ्लेम पर अच्छे से हम इसे पका रहे हैं और ये हमारा नुस्खा बनके तैयार हो जाएगा। अब हम इसमें थोड़ा सा गुड़ डालेंगे। तो गुड़ का आपको इस ज़्यादा नहीं डालना है, बस इसमें जो ये हमने नुस्खा बनाया है ये मीठा हो जाए इतना ही मात्रा में हमें इसमें गुड़ डालना है। और गुड़ को डाल करके भी हम इसे और पकाएंगे। तो इसे कम से कम आपको तीन या चार मिनट ज़रूर पकाना है। तीन चार मिनट जब इसको पकते पकते हो जाए तो आप गैस का फ्लेम बंद कर दीजिएगा। इसे हमें कैसे लेना है, किस टाइम लेना है, ये सारी जानकारी मैं आपको आगे इस वीडियो में देने वाली हूँ फ्रेंड्स। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद हो सकती है और आप इस वीडियो को दूसरों को भी शेयर कर सकती हैं ताकि इसका लाभ कोई और भी ले सकते हैं। तो देखिए ये पानी का कलर कैसा हो गया है पकते पकते और अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और इसे हम एक कप या गिलास में छान लेंगे। तो ये मैंने एक कप लिया है। तो फ्रेंड्स इसे आपको दिन में दो बार लेना है। एक बार तो आप इसको सुबह के टाइम लेंगे, एक कप से ज़्यादा आपको नहीं लेना है। एक बार में आप एक कप लीजिएगा और एक बार आप दो कप बना करके रख सकते हैं। एक बार आप सुबह लीजिएगा और एक बार शाम को लीजिएगा और इसे आपको चाय की तरह सिप सिप करके पीना है। और इसको पीने के बाद फ्रेंड्स आपको एक घंटे तक पानी नहीं पीना है, कोई भी ठंडी चीज़ें नहीं खानी है। इससे आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा और आपको पहले ही दिन से आराम लगना शुरू हो जाएगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर ज़रूर।